नमस्कार वईति गुपाल नरेंच शर्मा की उससे आज एक पर फिर आईवेदाम रिदम चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत आज हम चर्चा करने जा रहे हैं एक ऐसे योकी जो कि गर्मियों में हमारे बहुत ही उप्योगी सिद्धु होगा गर्मियों में जैसा कि आप जानते हैं दस्त की शिकायत रहती है पेचिश या दस्त लगती है और उसमें पतले दस्त लग सकते हैं या पेट में एठन के साथ में आम आता है ठोड़ी ठोड़ी ठोड़ा खून पड़ता है बारबार शोच जाने की इच्छा रहती है और भी दवाईये पंसारी की दुकान पर मिलती है लाकर के आप दलिये जैसा इनको कूट लीजिएगा और जैसा मैं बटाओ उसी साप से आपको इसको लेना है यह कैसे बनता है शास्त्रकार कहता है सवात सक है साति विशस बिल्वे सोधिच मुस्ताश्य कृत कसाय सामे सशूले सहशोणी तेचे चिर्वर्तेदी हिदोती सारे केते हैं सवात सका यानि कि कुड़े की चाल इसी नाम से मिलता है मारकिट में कुड़े की चाल इतीस विल्वे सात का साति विशस सबिल्वे और कच्चे बेल का कच्चा गुदा कच्चे बिल का गुदा, सवत सकय, साथ विशास सबिलवय, सौधी च्च, यानि नेत्रवाला, और मुस्तक यानि की नागरमोता, इन सभी चीजों को समान मात्रा में ले करके दलिये जैसा कुठले, एक गिलास पानी में 10 ग्राम डाल करके, यानि की दो चम्मच सामन, अपने जो खाना खाने वाला चम्मच होता है, टीस्पून, दो चम्मच लीजिए, और फिर इसको कम आज पे उबालिये, उबलते बलते जब चोथाया गिलास रह जाए, वनफोर्थ गिलास रह जाए, तो चान के इसको पीजिए, सुभे, शाम, दोप्यार दिन में तीन टाइम ले खाने में आपको चार-पास दिन तक दो भाग मूंकी दाल चिलके वाली, एक भाग चावल, उसकी अच्छी खिचडी बनी हुई हो, जिसे सुभे चाच के साथ लीजी आप, और शाम को आप बिना चाच के लीजिए, लेकिन आपको भूल कर बेव चीनी घी ये चीजे नहीं मिलानी है, मैं समस्ता हूँ कि आपके लिए बहुत उफियोगी रहेगा, घर पे आप बना करके रखिये, बहुत सुन्दर रहेगा, आपका दिन शुभे मंगल में हो, नमस्कार